हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं सुनील कुमार आपके सामने एक बार फिर। दोस्तों, आज हम आपको जो कहानी सुनाने जा रहे हैं वो दोस्तों पर आधारित है। ये कहें कि आजकल के जो दोस्त हैं उन पर आधारित है। हालांकि कहानी बहुत पुरानी है, लेकिन आज के जो दोस्त हैं उन पर सटीक बैठती है। ठीक है दोस्तों, ज़्यादा देर न करते हुए शुरू करते हैं। एक समय की बात है, एक साहूकार था और उसके व्यापार में बहुत घाटा हो गया, जिसकी वजह से उसकी जो जमा पूंजी थी वो सारी की सारी उस घाटे में चली गई। जो कर्जदार थे उनको देने में चली गई, ख़त्म हो गई। बस थोड़ा बहुत ही धन उसके पास बचा। उसने सोचा कि यहाँ रह कर के शायद मैं अपना बिजनेस सही से नहीं कर पाऊँगा। अब जो साहूकार लोग होते हैं, पैतृक साहूकार होते हैं ज़्यादातर, तो कुछ ना कुछ साहूकार कोई ऐसी चीज़ बना देते हैं कि कभी यदि भीड़ पड़ी अर्थात मुसीबत आई तो वो उसके काम आ जाए। उसी तरह उनके पूर्वजों ने एक तराजू सोने की बना रखी थी ताकि कभी मुसीबत आए तो उससे काम चलाया जा सके। अब साहूकार ने सोचा मेरे पास थोड़ा धन है और ये सोने की तराजू है, अगर मैं इसे बेच देता हूँ तो मेरा बिजनेस बहुत बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा, लेकिन ये पूर्वजों की अमानत है, इसलिए मैं इसे बेच नहीं सकता। उसने सोचा कि मैं इस पूर्वजों की अमानत को बेचूंगा नहीं, क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी ये चीज़ चली आ रही है, तो मैं इसे नष्ट क्यों करूं, मेरा इसे अधिकार नहीं है नष्ट करने का, अर्थात इसे बेच देने का, ख़त्म करने का। उसने सोचा कि क्यों ना मैं बाहर जाके बिजनेस करूं। फिर उसने काफ़ी देर सोच विचार किया कि मैं इस तराजू को यहीं पर रख के जाता हूं तो कोई ना कोई इसे चुरा सकता है, और चुरा लेगा तो अमानत फिर चली जाएगी। अब करूं क्या? काफ़ी देर जब उसने सोच विचार किया इस बात पर, तो उसे अपने एक मित्र का ख्याल आया कि यार वो हमारा विश्वास पात्र मित्र है, क्यों ना हम इसे उसके पास रख दें। इतना विश्वास पात्र मित्र है, वो हमारे साथ धोखा कर ही नहीं सकता। थोड़ा सा धन बचा था उसके पास, सोचने लगा थोड़ा सा मित्र से ले लूँगा तो मैं व्यापार के लिए बाहर जा सकूँगा और मेरा वहाँ व्यापार चल सकता है उतने पैसे में। दो चार दिन पैकिंग वगैरह की और उसके बाद वो अपनी तराजू को रख के अपने थैले में और वहाँ से चल दिया। चलने के बाद वो अपने मित्र के पास पहुँचा। मित्र का बहुत अच्छा व्यापार चल रहा था। दुआ सलाम हुई, कहने लगा आओ मित्र, कैसे आना हुआ, बड़े दिनों में दर्शन दिए। वो कहने लगा मित्र बड़ी मुसीबत आ पड़ी है, व्यापार में बहुत घाटा हो गया है, जिसकी वजह से मुझे बाहर जाना पड़ेगा और मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। कहने लगा हाँ हाँ क्यों नहीं, मित्र होते किस लिए, मदद करने के लिए तो होते हैं। कहने लगा मुझे यही उम्मीद थी तुमसे। देखो मेरी एक पैतृक तराजू है जो सोने की है, मैं चाहता हूँ कि आप इसे रख लें और जब मैं व्यापार से लौटूं तब मैं आपसे ले लूँगा। बोला बिल्कुल क्यों नहीं, ये भी कोई पूछने की बात है, ये तो आप ही का घर है। और कहने लगा मुझे कुछ पैसे चाहिए। हाँ पैसे भी मिलेंगे।
अब जितने पैसे की ज़रूरत थी, अगर वो बेचता तो बहुत पैसे हो जाते, लेकिन वो मित्र के पास रखी थी और उधार के बतौर उसने कुछ पैसे उससे ले लिए। वो अपने मित्र से कह करके, मित्र ये मेरी जो तराजू है पैतृक है, मैं इसे बेचता तो मेरा व्यापार कई गुना हो जाता यहीं पर, लेकिन मैं इसे बेचना नहीं चाहता, इसलिए मेरे दोस्त इसका ख्याल रखना। कहने लगा, यार ये तुम ऐसे कह रहे हो कि जैसे मैं कोई पराया हूँ, ये समझो कि ये यहीं मिलेगी जैसी छोड़ के जा रहे हो। समय बीतता गया, वो ना व्यापार से कुछ वर्ष बाद लौटा और लौटने के बाद वो अपने घर गया, घर की साफ सफाई की। साफ सफाई करने के बाद पैसा धैला जो रखना था वो रखा। उसके बाद उसे ख्याल आया कि अपनी तराजू अपने मित्र से ले आऊँ और वो मित्र के पास के लिए चल दिया। अब जा कर के कहने लगा, मित्र ये लो अपने पैसे जो मैं आपसे ले गया था, और मेरी जो पैतृक तराजू है आप उसे दे दो, क्योंकि मैं अब आ गया हूँ। हालांकि यहाँ रखी रहे तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वहीं रखी रहे, क्योंकि मैं इसकी पूजा करता हूँ, ये पैतृक है। बोला, अरे यार क्या बताऊँ, तुम्हारी जो तराजू थी तुम रख गए थे, मैंने उसे टांड पर रख दिया था और उसे चूहे कुतर गए। बड़े बड़े चूहे हो रहे हैं घर में और वो चूहे कुतर गए, मुझे बहुत दुख है। बोला, कोई बात नहीं है, अब चूहे कुतर गए तो अब किया भी क्या जा सकता है, कोई बात नहीं है मित्र, ये भी कोई ऐसी बात है, अब कुतर गए तो कुतर गए, उसमें तुम्हारा क्या दोष है। मैं सोच रहा था, मैं कई दिनों से आया हूँ और नहाने को सही से नहीं मिला, कपड़े वगैरह हों, मेरे पास कपड़े अपड़े भी नहीं है, कपड़े बदलने के लिए उससे अपने बेटे के हाथ मुझे भिजवा दो, मैं नदी पे जा रहा हूँ नहाने के लिए। बोला, हाँ हाँ बिल्कुल। अब बारह तेरह साल का उसका लड़का था, वो कहने लगा, बेटा ले अपने अंकल के लिए और ये ले जा। उसने बदलने के लिए कपड़े वगैरह दे दिए और अपने कपड़े दे दिए, चला गया। थोड़ी देर बाद वो लड़का वहाँ पहुँचा और उस लड़के से उसने बड़ा प्यार दुलार किया और उसे ले गया कि बेटा चलो पहले नहाएंगे, बाद में चल रहे हैं थोड़ा घूम आए। अब उस लड़के को लेकर के वो पहाड़ी इलाके में चला गया जो थोड़ी दूरी पर था, चार पाँच किलोमीटर।
और पहाड़ी में उसने एक छोटी सी गुफा देखी और गुफा में उस लड़के को बंद किया और बाहर से पत्थरों से उसे ढक दिया ताकि वो निकले ना, और सांस लेने के लिए कुछ जगह छोड़ दी।
अब लौट करके अपने घर चला गया। जब लड़का काफ़ी देर नहीं लौटा तो साहूकार को जो उसका मित्र था उसे बड़ी चिंता हुई। वो अपने मित्र के पास गया, कहने लगा, यार मेरा बेटा कहाँ है जो तुम्हें बदलने के लिए कपड़ा देने गया था, बेटा कहाँ गया मेरा? कहने लगा, अरे यार अब क्या बताऊं, वो बेचारा लेके आ रहा था कपड़े और रास्ते में बाज उड़ रहे थे वहां। अब तुम्हारे बेटे को देखा और बाज ने ऐसा झपट्टा मारा, उसे पंजे में उड़ा के ले गया और मैं देखता कि देखता रह गया। अब मैं इसलिए तुम्हारे पास नहीं गया कि तुम्हें दुख होगा, अब तुम आए तो बताना तो पड़ेगा। बोला है क्या बकवास कर रहा है, मेरा बेटा इतना बड़ा उसे बाज ले जाएगा उठा के।
अब क्या करूं मित्र, ले गया बाज। काफ़ी बहस हुई, मैं मान ही नहीं सकता मेरे बेटे को बाज ले जाएगा। अब वाद विवाद दोनों में बढ़ गया। वहाँ का जो राजा था उसके पास गए दोनों फैसले के लिए। राजा ने पूछा कि भाई बता दो यार बेटा कहाँ है, बाज कैसे ले जाएगा, इनका बारह तेरह साल का बेटा है, वो कहाँ है, बता क्यों नहीं देते तुम, कैसे दोस्त हो? साहब मैंने बता दिया, उसे बाज ले गया। अरे मैं झूठ थोड़ी बोल रहा हूँ साहब, उसे बाज ले गया। अब राजा को क्रोध आ गया, तुम जानते नहीं हो बाज ले जाएगा भला, अरे बाज कैसे ले जा सकता है इतने बड़े बच्चे को? बोला साहब एक बात बताओ, जो सोने की तराजू को चूहे कुतर सकते हैं तो इतने बड़े बच्चे को भी बाज ले जा सकता है। वो कहने लगा हमारी बात समझ में नहीं, तुम क्या कहना चाह रहे हो? फिर उसने बताया कि मेरी पैतृक तराजू है जिसको मैं अपनी जान से भी ज़्यादा प्यार करता हूँ, और इस मित्र के पास जो विश्वास पात्र मित्र मैं इसे समझता था, इसके पास मैं उसे रख के गया, और जब मैं व्यापार से लौटा तो इसने क्या कहा कि उसे चूहे कुतर गए। अब आप बताओ साहब, चूहे कुतर जाएंगे क्या तराजू को? बोला नहीं, ऐसे तो हो नहीं सकता, चूहे कैसे कुतर जाएंगे चरा तराजू को? लेकिन साहब चूहे कुतर गए। जब तक मेरी तराजू को चूहे वापस नहीं कर देते तब तक इनके बेटे को बाजी वापस नहीं करेगा। अब उसको अपनी जो उसका दोस्त था साहूकार, उसे अपनी गलती का एहसास हो गया। वो कहने लगा तराजू मेरे पास है, मैं तुम्हें दे दूंगा। कि ठीक है, तब तुम तराजू दे दोगे, मैं आपका बेटा लौटा दूंगा। अब इस तरह से उसे उसे बहुत शर्मिंदा होना पड़ा और राजा ने भी उसे एक कठोर दंड सुना दिया। उसने राजा का वक्त बर्बाद किया। घर जाकर के अपने दोस्त को तराजू दी और कहने लगा, विनती करने लगा, मेरा बेटा बता दो। कहने लगा चलो जब तुमने तराजू दे दी तो तुम्हारा बेटा तो मैं बता ही दूंगा। अब गया उसे पहाड़ी पे लेके, पत्थर हटाए, लड़के की हालत ख़राब हो रही थी, उसे निकाल के कहने लगे यदि चूहे अगर लौटाते नहीं ना तराजू दो चार घंटे और, तो तुम्हारे लड़के को जरूर बाज उड़ा ले जाता। वो कहने लगा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। कि गलती नहीं हुई, तुमने वो काम किया जिससे कि दोस्त दोस्त पे विश्वास न करे। तो दोस्तों कैसी लगी आपको कहानी? दोस्तों कहानी छोटी ज़रूर है, लेकिन एक बहुत बड़ा सबक देती है कि हमें किसी के साथ में धोखेबाजी नहीं करनी चाहिए, अपनी ईमानदारी से काम करना चाहिए, अपने पुरुषार्थ पर हमें घमंड करना चाहिए, दूसरे की दौलत पर नहीं। तो जैसा हम कर्म करते हैं उसका फल हमें भोगना पड़ता है। उम्मीद है आपको ये कहानी पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड सर्किल में, रिलेटिव्स में शेयर करें, और यदि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।